तो गाइस ये है कूलर का कमाल। दिखाऊं तो आप देखिए गाइस, यहाँ पे अगर इसके पीछे को देखते हैं भाई तो यहाँ पे आपको पानी जमी हुई आपको दिख रही है, मतलब यहाँ पे पानी की बूंदें आपको दिख रही है। मस्त का ठंडा हुआ है भाई। मैं इसको टच कर रहा हूँ भाई, टच नहीं कर पा रहा हूँ। अगर जैसे बर्फ होती है ना भाई, उसको टच करो तो टच नहीं होता, सेम वैसे ही भाई वैसी फील आ रही है इस कूलर को टच करने के बाद। दोस्तों गेम तो हम सभी लोग खेलते हैं, लेकिन कुछ बंदे ऐसा मारते हैं आप तुरंत मर जाते हो, लेकिन आप उन्हीं को 10-10 गोलियां मार देते हो फिर भी वो नॉक या फिनिश नहीं होता। तो इसका एक्चुअल रीज़न अगर मैं बताऊं तो इसका एक्चुअल रीज़न है हीट। हीट के वजह से आपकी मोबाइल यहाँ पे भाई एकदम मतलब लैग करने लगती है, पिंग भी हाई हो जाती है एंड बुलेट लूप हो जाती है, जिससे उसको बुलेट लगती नहीं। तो इसका अगर सोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पे आपको एक Phone Cooler सजेस्ट करने वाला हूँ, जिससे आपका मोबाइल एकदम ठंडा रहेगा एंड फुल गेमिंग एक्सपीरियंस आपको हाई मिलने वाला है। तो वीडियो में बने रहिए। अगर आप चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को लाइक कर दो। चलिए आपको दिखाते हैं सबसे पहले उस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग, फिर उसके बाद लाइव टेस्ट करके आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों मोबी लाइफ की तरफ से आने वाला ये एक बजट फ्रेंडली Phone Cooler है। जैसा कि आप देख सकते हो इसका बॉक्स ऐसा कुछ देखने को मिल जाएगा। उसके ऊपर यहाँ पे आपको मैनुअल बताया गया कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं, तो इसको बाद में देखेंगे, अपने को तो भाई पूरा पता है कैसे यूज करना है। तो सिंपल यहाँ पे बता दूँ, काफ़ी मजबूत ये प्लास्टिक का बॉक्स होता है, जिससे यहाँ पे आते समय भी कोई डैमेज ना हो एंड इसके अंदर काफ़ी अच्छे से फोम वगैरह लगा के इसको पैक किया जाता है। तो यहाँ पे देखते हो ये बॉक्स ओपन हो चुका है। इसमें टोटल आपको चार प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले आप देख सकते हो ये Phone Cooler, जिसमें नियॉन लाइट के साथ एंड काफ़ी अच्छा कूल करती है, गेमिंग एक्सपीरियंस आपका इंक्रीज कर देगी। यहाँ पे एक आपको प्लेट भी मिल जाता है, ये प्लेट आप Android फ़ोन के पीछे चिपका सकते हो। कैसे यूज करेंगे आगे आपको बताएंगे। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको एक डाटा केबल मिलता है। यहाँ पे ए टू सी ये डाटा केबल है एंड ये काफ़ी लंबी केबल है, मतलब थोड़ा सा मतलब आप अगर दूर भी रहोगे तो आप आसानी से यूज कर सकते हो। लगभग एक से डेढ़ मीटर ये केबल की साइज है। उसके साथ आपको यहाँ पे एक क्लिप भी मिल जाती है। इस क्लिप को भी आप लगा के Android फ़ोन में यूज कर सकते हो, क्योंकि गाइस मैक फ़ोन का शेप सब में नहीं आता कि पीछे आपको यहाँ पे चपका लो, ये आप चपका देना। अगर आईफोन है आपके पास तो आप सिंपल ये चपका सकते हो। तो इसको यूज कैसे करते हैं भाई, यहाँ पे एक क्लिप को चलिए आपको बताते हैं। तो सिंपल गाइस क्लिप को यूज करने के लिए आपको क्लिप को प्रेस करना पड़ेगा। उसके बाद साइड में इसके मतलब आपको साइज दी हुई है उसी में ले जाके इसको बैठा देना। यहाँ पे देखिए गाइस इसको प्रेस किए, उसके बाद यहाँ पे आपको ले जाके बैठा देना। सिंपल ये क्लिप बैठ चुकी है। अभी आपको अपने मोबाइल में लगाने के लिए आपको कुछ नहीं करना, क्लिप को दोनों तरफ से प्रेस करके मोबाइल में लगा लेना है। गाइस जो आपको प्लेट मिली अगर उसकी यूज की बात करें तो यहाँ पे आपको एक स्टिकर टाइप की मिलती है, उसको निकाल के आपको मोबाइल के पीछे लगा लेना है। ये Android मोबाइल में ही लगाएंगे, आईफोन में आप सिंपल ऐसा चपका सकते हैं। उसके बाद गाइस अभी इसको बात करें पावर सप्लाई की, तो आप इस कोई भी पाँच वाट की जो चार्जर होती है भाई उससे आप पावर सप्लाई दे सकते हैं या फिर पावर बैंक से दे सकते हैं। सिंपल आपको सी टाइप केबल इसमें लगाना है कूलर फैन में, उसके बाद इसको यहाँ पे चार्जर में लगा देना है। तो देखिए गाइस ये बूम चालू हो चुका है एंड इसमें टोटल आपको तीन लेवल मिलते हैं। जी हाँ गाइस, टोटल तीन लेवल, यहाँ पे level one, level two and level three. Level three सबसे पहले होता है एंड उसी पे सबसे ज़्यादा हार्ड कूल करता है। एंड उसके बाद लेवल टू आपका अगर कम टेम्परेचर मतलब कम हीट हुआ है मोबाइल तो लेवल टू भी चला सकते हैं, लेवल वन भी चला सकते हैं। ये आपका जिस हिसाब से मोबाइल हीट हो रहा है उस हिसाब से आप चला सकते हैं।
गाइस अगर आपके रूम का टेम्परेचर नॉर्मल 30 डिग्री रहता है तो ये कूलर यहाँ पे 9 से 10 डिग्री सेल्सियस आराम से ला देता है मिनटों में। जैसा कि देख सकते हैं मैंने कूलर को जैसे ही पावर सप्लाई दिया यहाँ पे इसका डिग्री गिनने स्टार्ट हो गया एंड यहाँ पे मिनटों में 9 से 10 डिग्री सेल्सियस आ चुका है। अगर आपके रूम का टेम्परेचर गाइस यहाँ पे थर्टी डिग्री से कम रहता है तो ये और भी कम ला सकता है। ये टोटल आपके रूम के टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। आइए मैं आपको लाइव टेस्ट करके दिखाता हूँ गेम खेल की कैसे ये टेम्परेचर कम करता है एंड कैसे आपका मतलब मोबाइल एकदम ठंडा रखता है।
तो गाइस सबसे पहले विदाउट phone cooler टेस्ट करते हैं। तो आपको बता दूं मैं यहाँ पे लगभग वीडियो बनाने से पहले पाँच मिनट खेल चुका हूँ ये गेम। उसी समय यहाँ पे देख सकते हैं मेरा मोबाइल का डिग्री सेल्सियस यहाँ पे थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस हो चुका है, क्योंकि मैं गाइस मैं बंद कमरे में बैठा हूँ एंड पंखे वगैरह भी बंद करके रखा हूँ। अभी गाइस एक टीडीएम मैं खेलता हूँ, उसके बाद देखता हूँ गाइस मेरा मोबाइल कितना हीट हो रहा है। गाइस ये बता दूँ एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा इतना हीट हो रहा है तो एक नॉर्मल डिवाइस कितना हीट हो रहा होगा मैं समझ ही सकता हूँ, क्योंकि मैं भी पहले नॉर्मल डिवाइस में खेला हूँ तो उसमें लैग की प्रॉब्लम तो बहुत फेस करनी पड़ती है। तो यहाँ पे मैंने अपनी टीडीएम को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया। अराउंड मैंने पाँच मिनट इस टीडीएम को खेला, टीडीएम भी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ था। उससे पहले ही मेरे मोबाइल का टेम्परेचर आप देख सकते हो लगभग 40 से 41 डिग्री सेल्सियस हो चुकी थी गाइस, जो कि काफ़ी ज़्यादा हाई है और इससे यहाँ पे काफ़ी लैग इशू भी फेस करनी पड़ती होगी लो एंड डिवाइस को। एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा में इतना ज़्यादा लैग इशू नहीं फेस हुआ, लेकिन गाइस लो एंड डिवाइस में काफ़ी लैग इशू फेस करनी पड़ती होगी। अभी चलिए गाइस मैं उस phone cooler को लगाता हूँ एंड उसको पाँच मिनट खेलने के बाद मैं देखता हूँ गाइस क्या इसकी परफॉर्मेंस होती है। तो गाइस सिंपली कूलर को यूज करने के लिए आपको ऐसे इसको हुक करना है क्लिप को एंड पीछे लगा लेना है। आप चाहे क्लिप का यूज कीजिए, चाहे मैगसेफ का जो वो आता है वो यूज कीजिए, या फिर आप वो प्लेट आती है वो यूज कर सकते हैं। जिस टाइम मैंने लगाई थी मेरे मोबाइल का टेम्परेचर देखते हैं फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस थी। उसके बाद लगभग मैंने एक टीडीएम पूरा कंप्लीट किया, जो ये नॉर्मल टीडीएम मेरी चल रही थी। उसके बाद मैंने जब दूसरा टीडीएम स्टार्ट किया उसी समय से मेरा टेम्परेचर गिरना स्टार्ट हो गया। जैसा कि आप देख सकते हो अभी फोर्टी डिग्री आ चुके हैं। धीरे धीरे गाइस ये गिर रहा है, जैसे जितना लेट होगा उतना गिरता जाएगा। तो मैंने लगभग दस मिनट तक मतलब पाँच से दस मिनट तक टीडीएम खेली एंड उसके बाद जैसा कि मैंने जो मुझे देखने को मिला गाइस पाँच मिनट में ही मेरे लगभग छः से सात डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर गिर चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हो अभी मेरे छत्तीस से सैंतीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चल रहे हैं इस वाले टीडीएम मैच में। तो गाइस ये है कूलर का कमाल। एंड गाइस कूलर के कमाल का अगर मैं आपको बात करूं, एक आपको लाइव प्रूफ दिखाऊं तो आप देखिए गाइस यहाँ पे अगर इसके पीछे को देखते हैं भाई तो यहाँ पे आपको पानी जमी हुई आपको दिख रही है, मतलब यहाँ पे पानी की बूंदें आपको दिख रही है मोबाइल में। एंड गाइस लगभग मैंने दस मिनट उस कूलर को ऐसे नॉर्मल रख दिया, उसके बाद देखिए गाइस क्या मस्त का ठंडा हुआ है भाई। मैं इसको टच कर रहा हूँ भाई,
टच नहीं कर पा रहा हूँ। अगर जैसे बर्फ होती है ना भाई, उसको टच करो तो टच नहीं होता, सेम वैसे ही भाई वैसी फील आ रही है इस कूलर को टच करने के बाद। रियली बोलूँ तो ये कूलर एकदम पैसा वसूल है। अगर आप कोई phone cooler के तलाश में है तो गाइस लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, फटाफट वहां से जाइए, एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। गाइस अभी काफ़ी बंदों के दिमाग में बहुत से क्वेश्चन आ रहे होंगे कि जैसे phone cooler का वेट क्या है, phone cooler की साइज क्या है, मोबाइल में ज़्यादा बड़ा तो नहीं लगेगा, पकड़ने मोबाइल में दिक्कत तो नहीं होगी। तो चलिए सब कुछ आपको एकदम क्लियर से बता देते हैं। तो phone cooler की अगर वेट की बात करें तो ओनली 50 ग्राम इस phone cooler की वेट है, तो आप लोग समझ ही सकते हो अराउंड 200 ग्राम का आपका फ़ोन होता है, 50 ग्राम उसमें कुछ और पता नहीं चलेगा। उसके बाद आपको अगर साइज़ की बात करें तो मतलब छोटे फ़ोन में भी अगर आप लगाओगे।